वैसे तो मैं खुद को एनिमल राइट एक्टिविस्ट कहती हूँ, लेकिन पशुओं को बचाने के नाम पर मेरा सारा एक्टिविज्म केवल हिंदू त्योहारों तक ही सीमित है। कभी मैं हिंदुओं को गौमांस से बनी राखी पहनने से रोकने का ड्रामा करती हूँ, कभी मैं दिवाली पर पटाखे ना फोड़कर बेचारे कुत्ते बिल्लियों को बचाने की मांग भी करती हूँ, लेकिन मेरा सारा एक्टिविज्म, सारा का सारा एक्टिविज्म सिर्फ एक ही धर्म तक सीमित है। एक बार मैंने कोशिश अवश्य की थी ईद पर बकरियों को बचाने की, लेकिन फिर मेरे पोस्टर्स और मेरे एक्टिविस्ट्स दोनों का ही जो हाल किया गया वो हम बता नहीं सकते। तो बताओ, आखिरकार इतनी बड़ी हिपोक्रेट हूँ तो मैं हूँ कौन? मैं हूँ PETA. जी हाँ, आदत से मजबूर PETA ने एक बार फिर जानवरों की रक्षा के नाम पर शादी में घोड़ी चढ़ने की प्रथा को निशाना बनाया है। कभी दिवाली पर, कभी होली पर, तो कभी राखी पर। हिंदुओं के धर्म को और धार्मिक त्योहारों को निशाना बनाने के बाद अब PETA एक और हिंदू रीति घोड़ी चढ़ने की प्रथा को निशाना बना रही है। क्या है पूरा मामला, बताऊंगी मैं यानी दीक्षा नेगी टीएफआई पर। तो चलिए आरंभ करते हैं। कुछ संगठनों को देखकर एक कथन स्वतः स्मरण हो जाता है, रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। दुनिया में अपने दोहरे मापदंडों और अपने निकृष्ट स्वभाव के कारण दिन रात अपमानित होने वाले स्वघोषित पशु कल्याण संगठन PETA एक बार फिर चर्चा में है। इस बार इन लोगों ने सनातन संस्कृति द्वारा उपयोग में लाई जाने वाली घोड़ी चढ़ने की परंपरा के विरुद्ध अपनी आवाज उठाई है। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। PETA ने शादी में दूल्हों द्वारा घोड़ी पर विवाह स्थल पर पधारने की परंपरा के विरुद्ध अपनी आवाज उठाई है। PETA के ट्वीट के अनुसार घोड़ियों का विवाह में उपयोग क्रूर है और अनैतिक भी। इस पर किसी भी प्रकार की प्रतिक्रिया देने से पूर्व जानते हैं कि विवाहों में घोड़ियों पर दूल्हे के आने की परंपरा कब से प्रारंभ हुई। वैसे तो इसकी कोई स्पष्ट तिथि नहीं है, पर ऐसा माना जा सकता है कि अरबों के आगमन यानी आठवीं या नौवीं शताब्दी के पश्चात घोड़ियों पर वर आगमन प्रारंभ हुआ था। अन्यथा तो विभिन्न स्थलों पर वर का आगमन या तो ऊंट या फिर हाथी के जरिए होता था। उससे भी पहले वर का आगमन रथ के द्वारा होता था। कई क्षेत्रों में तो वर पदयात्रा करते हुए भी विवाह स्थल तक जाते हैं। वैसे भी जिस देश की रीति दो कोस में बदले पानी, चार कोस में बानी, यानी विविधताओं का अनंत सागर हो, वहां वर आगमन एक जैसा कैसे हो सकता है। इसके अलावा PETA को ये जानना आवश्यक है कि घोड़ियों पर व्यक्ति घंटों तक नहीं बैठता, मात्र कुछ मिनटों के लिए बैठता है, जब तक बारात गंतव्य स्थल तक नहीं पहुंच जाती। यही नहीं, आजकल सनातनी हो या फिर सिख विवाह हो, घोड़ियों पर वर आगमन की प्रथा अब उतनी प्रतिष्ठा का विषय नहीं रह गई। लोग अब गाड़ियों अन्यथा बग्गियों में भी आ रहे हैं, चाहे वह घोड़े द्वारा संचालित हो या फिर ईंधन द्वारा। इसके अलावा जिन घोड़ियों का उपयोग विवाह स्थल पर वर को ले जाने हेतु किया जाता है, उनकी पूरी सेवा शुश्रूषा की जाती है। उनकी न केवल साज सज्जा होती है, अपितु तो उन्हें विशेष भोजन भी खिलाया जाता है। ऐसे में PETA द्वारा घोड़ियों के उपयोग का विरोध करना उतना ही घृणास्पद और हिंदू विरोधी है जितना कि मान्यवर के एड में बिना किसी ठोस प्रमाण के कन्यादान की रीतियों का उपहास उड़ाना। ऐसे में PETA का ट्वीट न केवल अतार्किक है, अपितु इसमें विद्वेष और घृणा की भावना अधिक भरी हुई है। इसी की ओर संकेत करते हुए पूर्व आईपीएस अफसर एम नागेश्वर राव ने ट्वीट किया, ये फर्जी कंपनी PETA एक चैरिटेबल संस्था है जो कंपनीज एक्ट के अंतर्गत पंजीकृत है, लेकिन इसके उद्देश्य दूर दूर तक परमार्थ से नाता नहीं रखते। मेरा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से निवेदन है, तुरंत इस कंपनी का पंजीकरण रद्द करें। एक ट्विटर यूजर जयप्रकाश चमोली ने PETA के दोहरे मापदंडों को उजागर करते हुए कहा, कमाल है, पोलो के लिए घुड़सवारी सही है, रेसिंग के लिए भी घुड़सवारी उचित है और पुलिसिंग के लिए भी घुड़सवारी सही है, परंतु शादी में घोड़ी पर बैठना क्रूरता है। अगर घृणा को संस्थागत करना हो तो उसका नाम होगा PETA, क्योंकि वह केवल हिंदू त्योहारों और रीतियों को ही निशाना बनाता है। लेकिन आपको क्या लगता है, PETA ने ऐसा पहली बार किया है? आजकल PETA उतना ही प्रासंगिक है जितनी पत्रकारिता के जगत में एनडीटीवी और क्रिकेट में पाकिस्तान की प्रासंगिकता है। इसीलिए अपने आप को लाइमलाइट में रखने के लिए PETA किसी भी हद तक गिरने को तैयार है, और किसी भी हद का अर्थ है किसी भी हद तक। उदाहरण के लिए अप्रासंगिकता के प्रकोप से जूझ रहे PETA ने अपने चैनल के जरिए अश्लीलता फैलाने तक का काम किया है। टीएफआई ने PETA के काले करतूतों पर कई बार प्रकाश डाला है। PETA ने भारत में गौवंश के विरुद्ध अभियान चलाने से लेकर पटाखों के विरुद्ध तक अपना एजेंडा थोपा है। यद्यपि इससे अन्य किसी भी धर्म के त्योहारों से लेश मात्र भी फर्क नहीं पड़ता है। ऐसे में अब इसको जब कोई भाव नहीं देता है तो PETA अपनी प्रासंगिकता बचाने के लिए फ्रूट पोर्नोग्राफी एवं अश्लीलता भी फैलाने लगा है और फलों के जरिए अश्लीलता को विस्तार दे रहा है। People for the ethical treatment of animals अर्थात PETA एक ऐसा संगठन है जिसका गठन पशुओं को बचाने के साथ ही उनके अधिकार को विस्तार देने के लिए किया गया था। इसके विपरीत अगर अब ये कहा जाए कि PETA फूड पोर्नोग्राफी एवं अश्लीलता को प्रमोट करने लगा है तो संभवतः गलत नहीं होगा, क्योंकि उसका हालिया कैंपेन इसी ओर इशारा करता है। परंतु समस्या यहीं पर खत्म नहीं होती है। अश्लीलता तो अश्लीलता, PETA भारत के विरुद्ध खुलेआम प्रोपेगेंडा को भी बढ़ावा देता है, चाहे अमूल दूध को लेकर हो या फिर वैक्सीन को लेकर। जून 2021 में टीएफआई के ही एक अन्य विश्लेषणात्मक पोस्ट के अनुसार PETA ने drugs controller general of India को पत्र लिखकर नवजात बछड़े के सीरम के बदले कोई और समाधान ढूंढने को कहा है।
PETA ने अपने पत्र में कहा है कि वैक्सीन बनाने के लिए बछड़ों को जन्म के कुछ समय बाद ही उनके मां से अलग कर दिया जाता है, जिससे मां और बछड़े दोनों भावनात्मक रूप से परेशान होते हैं। ये जानते हुए भी कि केंद्र सरकार ने कोवैक्सीन को लेकर स्पष्ट कहा था कि उसमें किसी भी प्रकार का बोवेन सीरम यानी गाय के बछड़े से जुड़ा अवशेष उपयोग में नहीं लाया गया है, PETA ने जानबूझकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत को बदनाम करने का घृणित प्रयास किया था। ऐसे में शादियों में घोड़ियों के उपयोग को लेकर अपने हास्यास्पद ट्वीट से PETA ने एक बार फिर भारत के प्रति अपनी हीन भावना और अपनी घृणा जग जाहिर की है। जिस प्रकार से विवाह में घोड़ियों के उपयोग को लेकर उसने हाय तौबा मचाई है, जिनका विवाह में वास्तविक उपयोग एक घंटे का भी पूरी तरह से नहीं होता और उनका पूरा रखरखाव किया जाता है, उससे स्पष्ट होता है कि वह भारत को नीचा दिखाने के लिए, भारतीय परंपराओं को तुच्छ साबित करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है।